ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको सावन पूर्णमासी का महोपाय बताने जा रहा हूँ। सावन पूर्णमासी के दिन आपको भगवान को भोग लगाकर के एक चीज खा लेनी है, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। सावन मास का महीना है और सावन पूर्णमासी का विशेष महत्व है। पूरे महीने का पुण्य फल प्राप्त हो जाता है सावन पूर्णमासी के दिन भगवान शिव का अभिषेक करने से। सावन मास का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना है। जो व्यक्ति सावन मास में प्रतिदिन भगवान शिव का पूजन करते हैं, जो सुहागन महिलाएं माता पार्वती का पूजन करती हैं, उनको पुत्र की प्राप्ति होती है और अटल सौभाग्य प्राप्ति का वरदान भी मिलता है। सावन पूर्णमासी के दिन अगर आप ये चीज खाते हैं तो आपको अवश्य ही लाभ मिलेगा। दोस्तों, इस बार दो दिन की पूर्णमासी पड़ रही है, ग्यारह तारीख और बारह तारीख। दोनों दिन आप ये उपाय कर सकते हैं, दोनों दिन विशेष महत्व है। लेकिन व्रत अगर आप रखना चाहें तो ग्यारह तारीख को व्रत का महत्व ज्यादा है। दोस्तों, पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है। सत्यनारायण भगवान के सामने निवेदन करते हुए आप यह चीज जरूर खाएं, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। जो व्यक्ति महीने की प्रत्येक अमावस्या को, जो व्यक्ति महीने की प्रत्येक पूर्णमासी को भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, पितरों का पूजन करते हैं, उनके जीवन में आ रही सारी दुख और परेशानी दूर हो जाती है। इस दिन भगवान शिव को गेहूं के दाने, थोड़े से चावल के दाने और काली मिर्च के दाने बेलपत्र पर रख करके जरूर अर्पण करने चाहिए। इससे भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है और साथ ही भगवान को खीर का भोग जरूर लगाएं। सुबह स्नान के बाद में सूर्यदेव को अर्घ दें, फिर भगवान शिव का पूजन करें, उसके बाद भगवान विष्णु का पूजन करें। भगवान विष्णु की पूजा करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें और भगवान के सामने पंचामृत अर्पण करें और साथ ही भगवान से निवेदन करें कि प्रभु आप हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। उसके बाद भगवान के सामने थोड़ा सा गुड़ और कोई फल, पुरुष फल ऋतु के अनुसार भगवान को अर्पण करें। गुरुवार के दिन केला नहीं खाया जाता, इसलिए आप दूसरे दिन बारह तारीख की पूर्णमासी को भगवान के सामने केले का फल रख करके खा सकते हैं। लेकिन गुरुवार के दिन आपको क्या करना है कि भगवान के सामने निवेदन करते हुए कि प्रभु हमारी यह मनोकामना पूरी हो, आपको मुनक्के, बाजार से मुनक्के लाने हैं, मुनक्के और बादाम, ये दो चीजें भगवान के सामने अर्पण करनी है गुड़ के साथ में। और साथ ही भुने हुए चने ये भगवान के सामने आपको अर्पण कर दें और एक सौ आठ बार ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करना है। बृहस्पतिवार का जो दिन होता है वह है पुत्र प्राप्ति के लिए ही होता है। उसके बाद में दोपहर के समय इस प्रसाद को खा लें और साथ ही गाय का दूध और पंचामृत भी पी लें। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। ध्यान रखें, भुने हुए चने, मुनक्के, बादाम और गुड़, ये चार चीजें आपको खानी है, आपकी मनोकामना पूरी होगी।